तो यहाँ पे बचे हुए टुकड़े का जो मेरे पास थे उसका ख़जाना लेके आई हूँ और अभी सोच रही हूँ कौन से टुकड़े में से क्या बनाऊँगी। तो सबको साइड में रखते हुए मुझे ये प्यारा सा कलर और ब्रोकेट का कपड़ा अच्छा लगा तो मैंने सोचा चलिए इसका ही रीयूज़ करते हैं। Welcome back to magical hand. चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मुझे जो चीज़ बनानी है उसमें कितना कपड़ा लगेगा उसका अंदाज़ा मैंने लगाया और यहाँ पे रेक्टेंगल पीस कट कर लिया है, फोम कट किया है और देखिए यहाँ पे जुगाड़ लगा के छोटा सा फोम अटैच किया है, टुकड़ा जो था वो, और थ्री इंचज़ की जगह छोड़ते हुए हम क्विल्ट करेंगे। नॉन वन नीचे रखा है, सेंटर में फोम है। तो यहाँ पे आप देख लीजिए क्विल्ट हमारे हो चुके हैं। अब हम इसे ऐसे फोल्ड कर लेंगे, अच्छे से फोल्ड करके सलवटे जो है वो निकालेंगे और यहाँ से देखिए इसका नाप है थर्टीन इंचज़। तो अब हमें साइड में टू इंचज़ पे मार्किंग करनी है। आपको सोचना है कि सेंटर में कितना रखना है, बाद में आपको टू बाय टू इंचज़ की मार्किंग करनी है, मतलब आपको सेंटर में कम जगह रखनी है तो आप थ्री इंचज़ पे मार्किंग कर लीजिए। उस तरीके से आप सोच के साइड का जो ये बॉक्स बनाना है वो कट करें। फिर हमें क्या करना है, यहाँ पे देखिए वन पॉइंट फाइव इंचज़ पे हम मार्किंग करेंगे। अब हम यहाँ से अच्छे से देंगे राउंड शेप, यहाँ से ऐसे कट लगा लीजिए और फिर दे दीजिए यहाँ पे राउंड शेप। राउंड शेप देने के बाद आप कर लीजिए इसे फोल्ड और इसी नाप से आपको कट करना है दूसरी साइड, इसीलिए कटिंग कर लीजिए फोल्ड करके। फिर हम लेंगे एक क्रॉस में कट की हुई पाइपिंग। ये जो पाइपिंग है वो साड़ी के कपड़े की है, तो इसे नीचे अटैच करने के बाद इसे हम ऊपर की ओर अटैच कर लेंगे। उसके बाद आपको लेने हैं यहाँ पे 18 बाय फोर इंचेस के बेल्ट। दोनों साइड से फोल्ड करके यहाँ पे दोनों साइड में स्टिच करके बेल्ट रेडी कर लीजिए। फिर सेंटर में मार्किंग कर लीजिए और थ्री इंचेस पे साइड में मार्किंग करें और डीप में नीचे भी थ्री इंचेस पे जाए। और देखिए यहाँ पे जो थ्री इंचेस पे हमने लाइन लगाई थी वहाँ पे हम ऐसे फोल्ड करके स्टिच करके बेल्ट को जोड़ लेंगे। यहाँ पे आप देख सकते हो बेल्ट हमारे अटैच हो चुके हैं। अब हम दो छोटे-छोटे ऐसे टुकड़े ले लेंगे जो ओल्ड क्लॉथ के भी आप ले सकते हो। तो यहाँ पे 8.5 बाय 10 इंचेस की ये पार्ट लेना है और ऊपर से आपको फोल्ड कर लेना है दोनों में। उसके बाद आपको यहाँ पे देखिए यहाँ से लेके यहाँ तक स्टिच करना है। सेम वही तरीका आपको लेना है सामने की साइड। और कैसे अटैच करना है तो वो भी मैं बता दूँ, यहाँ से लेके यहाँ तक आपको स्टिच करते जाना है ऐसे। तो यहाँ पे हो जाएंगे वो दो पॉकेट। अब हम लेंगे तो इसका नाप है six by one point five inches और जिप हमें लेनी है इसके साथ ऐसे जोड़नी है। और जिप का नाप कैसे लेना है तो देखिए यहाँ पे साइड में ये दो स्ट्रिप हमने जो ली है उसे रखें और फिर जो बाकी बचा है वहाँ पे आपको जिप का नाप लेके जिप कट करनी है। यहाँ पे जिप के साइड में ऐसे इसे जोड़ना है और प्रेस स्टिच करनी है। देखिए जिप के अंदर रनर डाल दिया, दोनों साइड ये पार्ट अटैच किए। फिर आपको क्या करना है, ये जो पार्ट है इसमें सेंटर में मार्किंग कर लेनी है और फिर ये पार्ट में भी आप सेंटर में मार्किंग कर लीजिए। सेम यही तरीके से कपड़े में और जिप में मार्किंग करें, फिर दोनों को मिलाते हुए आपको यहाँ पे ऐसे दोनों साइड स्टिच करना है कुछ इस तरीके से, और टॉप स्टिच भी ज़रूर कर लीजिएगा। अब हम इसे ऐसे घुमाएंगे और यहाँ पे हमें स्टिच करना है, तो मैं आपको बताती हूँ कैसे हम स्टिच करेंगे। सबसे पहले आपको यहाँ पे ऐसे नीचे रख देना है, फिर इस तरीके से आपको स्टिच करते जाना है। देखिए ऐसे आपको पकड़ते हुए स्टिच करते जाना है, जिससे आपका बैग है वो बाहर की ओर निकलता जाएगा और एक साइड से स्टिच होता जाएगा। तो यहाँ पे हमने जिप को अटैच कर लिया है और टॉप स्टिच भी कर ली। उसके बाद हम साइड में यहाँ पे स्टिच करेंगे ऐसे। उसी तरीके से आपको सामने की साइड भी स्टिच करना है और फिर इस तरीके से स्ट्रिप लगा के कवर सिलाई करनी है। तो यहाँ पे आप देख लीजिए ये हमारी बैग बनकर रेडी हो गई है, बहुत ही प्यारी सी सुंदर सी। इसका बॉटम पार्ट भी कितना बढ़िया है, बड़ा है और इसका कलर भी बहुत ही अच्छा है। तीन पॉकेट अंदर की ओर है, देखिए बहुत बड़ा पेस है, साइड में भी दो पॉकेट रखे हुए हैं। तो कैसा लगा वीडियो कमेंट करके बताइएगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, जय भारत।